ओम साई राम, कैसे हैं आप लोग? I hope सब ठीक होंगे। आज मैं आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ, हम लोग जा रहे हैं शिरडी। पूरी फैमिली तो नहीं कह सकते हैं, लेकिन हाँ छोटी सी फैमिली, मतलब मैं, मेरे हस्बैंड और दोनों बेटियाँ जा रहे हैं। छोटी सी फैमिली इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि हम लोग मैक्सिमम से मैक्सिमम टाइम बहुत सारे लोगों के साथ जाते थे, लेकिन अब पिछले साल से बस चार जने ही जा रहे हैं, तो सभी को बहुत ही ज़्यादा सूना सूना सा लगता है। मेरे हस्बैंड भी हमेशा ही पूरी फैमिली जो भी हमारे साथ जाते थे उनको याद करते हैं, और ख़ासकर ये अपने पापा को। पापा की तबीयत थोड़ी ठीक नहीं है, पैर में प्रॉब्लम है तो वो जा नहीं सकते हैं, लेकिन बाबा के हमारे ससुराल में जितने भी लोग हैं सब के सब लोग बहुत ही ज़्यादा भक्त हैं, तो साथ में जाते तो अच्छा लगता है, लेकिन थोड़ी सी मजबूरी है तो वो लोग नहीं जा पा रहे हैं कुछ सालों से। हम लोग भी लॉकडाउन के बाद पिछले साल ही गए थे। वैसे मेरा पिछले बार हाथ टूट गया था, उस ठीक भी नहीं हुआ था, फिर भी टिकट कटवाई थी तो हम लोग गए थे। तो इस बार भी हमने सोचा, बाबा की कृपा है कि उन्हीं की कृपा है कि मेरा हाथ ठीक हो गया है, तो जिसकी वजह से तो चलिए जाना ही था, और साल में एक बार खैर जाते ही हैं। तो पिछले बार मैं अपने बर्थडे में गई थी पच्चीस दिसंबर से पहले, और इस बार मेरे हस्बैंड का बर्थडे है आठ अक्टूबर को, तो हम लोग सात अक्टूबर का टिकट कटवाए थे कि पचासवां बर्थडे है, तो सबसे अच्छा, इससे अच्छा जगह क्या होगा यादगार बर्थडे मनाने के लिए। आखिर हाफ सेंचुरी तो कर ही लिए हैं और भगवान की कृपा रहेगी तो आगे भी अच्छे से रहेंगे, तो उन्हीं का आशीर्वाद लेने के लिए हम लोग जा रहे हैं। एक थोड़ी सी चमत्कार बता देती हूँ। वैसे देखिए आप लोग फैमिली हैं तो छोटी सुख हो या दुख हो, मुझे तो देखिए छोटी-छोटी भी कुछ अगर बात होता है तो मुझे बहुत ही विश्वास और आस्था भगवान के ऊपर बहुत ज़्यादा हो जाता है। तो मुझे तो लगता है कि चमत्कार ही होता है, कोई भी चीज़ भगवान आ, मतलब बहुत साथ देते हैं। तो ऐसा कुछ आ, हुआ है जो मैं आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ। वैसे तो देखिए हम लोग इस बार लगभग एक हफ्ते ही रहे शिरडी में, तो बहुत ही ज़्यादा चमत्कार चमत्कार हुआ। लेकिन स्टार्टिंग का चीज़ मैं बताती हूँ।
हम लोग तीन चार महीने पहले ही टिकट कटा लिए थे कि हस्बैंड का बर्थडे मतलब वहीं पे मनाऊंगी और पता है कि थोड़ी सी तबीयत भी ठीक नहीं है और परेशान भी रहते हैं तो सबसे आस्था विश्वास हम लोग को साईं मंदिर, sai baba पे मतलब बहुत ज़्यादा है तो इसलिए हम लोग सोचे कि वहाँ का टिकट कटा लेते हैं, लेकिन बेटी का एग्ज़ाम का कुछ गारंटी नहीं रहता है, कभी भी अचानक महीना डेढ़ महीना पहले बता देते हैं, उससे पहले नहीं बताते हैं कि कब एग्ज़ाम है। तो फिर भी हमने अंदाज से टिकट कटा लिया था कि अगर होगा तो मतलब हमारे साथ जाएगी, नहीं तो नहीं जाएगी, ये सोच के हमने कटा लिया था। लेकिन ऐसा हुआ कि सच में उसी एक हफ्ते के अंदर ही डेट शीट आ गई, एक डेढ़ महीना पहले कि एग्ज़ाम उसी दिन है। तो उसी दिन मतलब माइंड सेट कर लिए, क्योंकि हम लोग को इसलिए जाना था। कुछ लोग बोले भी कि क्या ज़रूरी है अभी जाना, बेटी को छोड़ के जा रहे हो, छोटी बेटी की भी तबीयत ठीक नहीं थी, मेरी तो खैर वैसी ही नहीं रहती थी ठीक, और हस्बैंड का भी तो बाद में जाना। लेकिन हमने सोचा नहीं, हम काफ़ी प्रॉब्लम में घिरे हुए हैं, तो साईं जी का मतलब दर्शन करना बहुत ज़रूरी है। और किसी से मैं खुल के भी नहीं बता पा रही थी कि हस्बैंड को क्या प्रॉब्लम है, और हस्बैंड को सही बोलूँ उन दिनों में तो बिल्कुल भी पता नहीं था। और ये सब चीज़ मैं लेट वीडियो डाल रही हूँ, ये सब सात अक्टूबर का है और मैं ये सब वीडियो अभी डाल रही हूँ क्योंकि दो महीना वीडियो वैसे गया है, जो भी फेस्टिवल हुए हैं, जो भी हमने सुख दुख हमारी जो भी लाइफ में रहा है वो मैंने आप लोग के साथ शेयर ज़रूर किया है। बाकी कुछ और भी है जो मैं शेयर नहीं कर पा रही हूँ आप लोग के साथ। और कहते हैं ना कि कुछ काम हो जाने के बाद ही आ, अपनों को बताए तो अच्छा है, ज़रूरी नहीं है कि नज़र लगे, लेकिन हाँ थोड़ा सा होता है कि काम रुक जाता है। तो बस मैं उसी सब काम में लगी हूँ, बहुत ज़्यादा बिजी हूँ, तो ये सब वीडियो रह गया था और इसलिए मैं अभी दो महीने बाद मौका मिला है तो मैंने सोचा चलो मैं आप लोग के साथ शेयर कर दूं, क्योंकि हम वीडियो बहुत मोबाइल बहुत ही हैंग हो रहा था और काफ़ी वीडियो तो हम लोग से डिलीट भी हो गया है क्योंकि फेस्टिवल ही इतने आ गए थे कि <clears throat> मतलब डिलीट करना पड़ गया था। जो ज़रूरी का था बस वही रख पाए, बाकी बहुत से वीडियो डिलीट हो गया है। तो कोई नहीं। हाँ तो मैं कह रही थी कि आ, मतलब छोटी बड़ी बेटी का टिकट कैंसिल करना होता और हम लोग आते तो सही बोलूँ पता नहीं कैसे लोग पेरेंट्स एक बच्चे के साथ रह लेते हैं। वैसे तो देखिए आजकल लाइफ इतनी बिजी हो गई है, बच्चे इतने काबिल भी हो गए हैं कि लोग मतलब अकेले रहना मजबूरी है पेरेंट्स को। कुछ बच्चे बाहर विदेश में सेट हो जाते हैं, कोई आ, मतलब इंडिया इंडिया में ही कोई और जगह पे सेट रहते हैं, तो पेरेंट्स को अकेले रहना पड़ता है। वो एक अलग बात है, लेकिन आ, कुछ लोग पेरेंट्स होते हैं ना कि मतलब जानबूझ के बच्चे को छोड़ देते हैं, एक बच्चे के साथ ही रहना चाहते हैं। और ये एक घर की कहानी नहीं है, ये बहुत लोगों की ज़िंदगी की कहानी है कि मैक्सिमम आजकल पेरेंट्स एक ही बच्चे बच्चे तो दो, चार, पाँच, सात कितने भी बच्चे हों, लेकिन रहना एक ही लोग के साथ पसंद करते हैं, बाकी लोग अपना अपना रहते हैं। ये शायद दुनिया का रीत रिवाज होगा जो हम लोग को एक्सेप्ट करना थोड़ा सा बहुत ज़्यादा मुश्किल हो रहा है। तो पहली बार ऐसा था कि सही बोलूँ, हम लोग कभी भी बेटी क्या काफ़ी रिलेटिव के साथ हम लोग बाहर निकले हैं, जब भी कहीं गए हैं। तो पहली बार ऐसा होता कि मतलब हम लोग बड़ी बेटी को छोड़ के साईं मंदिर दर्शन करने के लिए जाते। मैं अपनी बेटी को समझाई और कुछ कुछ मेरी बेटी को पता भी है, बड़ी वाली को, कि उसके फादर को क्या प्रॉब्लम है। पूरा तो ठीक से नहीं उसको भी बताई हूँ, क्योंकि उसका भी अपना लाइफ है और ज़्यादा परेशान हो जाएगी, तो इतना खुल के मैं किसी को नहीं बताई हूँ। जो भी प्रॉब्लम है, सोचिए अभी तक मैं ही खुद ही जूझ रही हूँ। तो आ, मतलब हुआ क्या, आ, पाँच अक्टूबर हो गया और हम लोग टिकट कैंसिल नहीं कराए बेटी का कि बस करा लेंगे, और मन बिल्कुल भी नहीं था। शॉपिंग कर रहे हैं, पार्टी भी दे रही हूँ मॉल में जाके, घर में खाना जो भी पसंद का बेटी का, हस्बैंड का सब कुछ बना रही हूँ, क्योंकि वो नहीं जाएगी। और फिर पाँच तारीख को फिर आ, हमने मतलब सामान पैक कर लिया, क्योंकि छः तारीख को ही मुझे, वैसे तो सात अक्टूबर का ट्रेन था, लेकिन मुझे छः तारीख को ही शाम में अपनी मम्मी के घर जाना था, वहाँ से स्टेशन जाना था, क्योंकि नाना नानी आए हुए थे तो उनसे मिलना भी था, क्योंकि उसके बाद नवरात्रि स्टार्ट हो जाते शिरडी से आने के साथ ही, तो मिलना मुश्किल था। तो हमने सोचा उनका भी आशीर्वाद ले लें। और सही बोलूँ, मैं कहाँ कहाँ नहीं जा रही हूँ हस्बैंड के लिए, मतलब सभी लोग से आशीर्वाद लेती हूँ। तो नाना नानी से भी आशीर्वाद छः तारीख को लेना था। तो ये सब वीडियो मैं हम थोड़ा सा बता देती हूँ। ये सब हम लोग वहाँ पहुँच गए हैं शिरडी, और वहाँ पे हमने धर्मशाला ऑनलाइन बुक किया हुआ था। बहुत ही अच्छा था, इस बार का एक्सपीरियंस बहुत ही अच्छा रहा। और बस फ्रेश होके और उसके बाद हम लोग दर्शन के लिए जाएंगे। तो वो सब आप लोग देखिए, बहुत ही अच्छा धर्मशाला है, काफ़ी वीडियो में शेयर करूँगी, बहुत ही मतलब अच्छा लगा था। तो फिर क्या हुआ, छः तारीख को मम्मी के घर जाना था और पाँच तारीख को मन मार के आ, मतलब मन मार के मतलब बिल्कुल ही उदास मन से मैं और मेरे हस्बैंड सामान पैक किए और बेटी को बोले कि मतलब बेटी रहती आ, मेरे मम्मी के घर, नाना नानी से आ, मतलब मिल भी लेते और बेटी को छोड़ देती मैं अपने मम्मी के घर, वहाँ से वो अप डाउन करके दिल्ली से नोएडा एग्ज़ाम देने एक हफ़्ते जाती। फिर जब हम लोग आ जाते तब फिर आ जाती हमारे पास। ये सोच के हम लोग बोल बेटी को बोले थे कि तुम नाना नानी के यहाँ रहोगे तो वो सामान पैक कर लो, और हम लोग शिरडी के लिए सामान पैक कर लिए। हुआ क्या, जब पैक कर लिए पाँच तारीख के रात में आ, मैसेज आया मेरी बड़ी वाली बेटी के कॉलेज से कि एग्ज़ाम कैंसिल हो गया है और मतलब नवरात्रि में स्टार्ट होगा, मतलब जब हम लोग आएंगे उसके एक दो दिन बाद ही, अभी कैंसिल हो गया। अब क्या करें, पढ़ी भी नहीं थी, आने के साथ मतलब टेस्ट देना भी थोड़ा मुश्किल और नहीं जाए तो भी मुश्किल। हम लोग ने कुछ भी नहीं सोचा, हमने बोला कोई नहीं, sai baba की जो इच्छा है आ, चलो, क्योंकि पचासवां बर्थडे वैसे तो हम लोग बहुत ज़्यादा कुछ सोचे हुए थे, मैं और बेटी, मतलब अगर फैमिली सब कुछ ठीक रहता तो वो भी मैं देखिए शेयर करूँगी कि इनके मम्मी पापा तो हमेशा शिरडी जाते ही थे पहले, वो लोग भी होते और भी लोग होते, या घर में मतलब बहुत ही अच्छे से, मतलब जो एक धूमधाम तो नहीं कह सकते, लेकिन फैमिली मेंबर जो भी थे उन सब के साथ अच्छे से मेरे मैके वाले होते, इनके घर वाले होते, जैसे हम लोग अपने बेटी के <clears throat> बेटी का बर्थडे मनाती थी बड़ी वाली के, वैसे ही हस्बैंड के भी मनाते, थोड़ा सा यादगार ज़्यादा, इससे ज़्यादा, लेकिन वो भी नहीं हो पाया। तो मैंने सोचा कम से कम भगवान ने कुछ इशारा दिया है, तुम चलो, तुम्हारे लिए भी मतलब यादगार रहेगा। और पापा पापा की सही बोलूँ, मेरे हस्बैंड की सबसे ज़्यादा लाडली बड़ी बेटी है, वैसे तो छोटी बेटी भी है, लेकिन दोनों को ही बहुत ज़्यादा मानते हैं। तो मैं बोली वो भी बहुत मिस करेंगे, जैसे कि अभी हम लोग कहीं भी खाते थे पीते थे रहते थे तो हमेशा वो अपने मम्मी पापा को याद करते थे। मैं बोली दिन भर मतलब तुम यहाँ रहोगी और पापा हमेशा याद तुम तुम्हें ही करते रहेंगे, उससे अच्छा है चलो बाबा का नाम लो, एग्ज़ाम हो जाएगा बाकी चलो। और हाँ, तो हुआ क्या, पाँच तारीख तक हमने दोपहर तक टिकट कैंसिल नहीं कराई थी और पाँच <laughs> तारीख में ही पाँच के रात में मैसेज आया, लेकिन हमने पाँच तारीख में ही टिकट कैंसिल करा दिया था कि अब तो नहीं जाएगी, दो दिन ही बचा है तो पाँच तारीख का टिकट कैंसिल करा दिया। तो अब क्या करें, क्योंकि <clears throat> मतलब सीट तो दो ही था और एक छोटी बेटी भी है, दिक्कत हो होगी, तो भी हमने सोचा कोई नहीं, रात में, दिन में तो ऐसे ही रहते, रात भर जग के ऐसे ही चले जाएंगे। और फिर हमने मतलब जो सामान बैग हमने पैक किया था उसी में फिर चेंज करके बड़ी वाली बेटी का भी सामान उसमें रखे और फिर वेटिंग का टिकट, हाँ छः तारीख को शाम में जाना था मम्मी के घर, उससे पहले वेटिंग का टिकट ले लिए जाने आने का जो भी है, और फिर छः तारीख को चले गए मम्मी के घर और सात तारीख में स्टेशन। और ये सारा चीज़ जो भी आप देख रहे हैं ये आठ तारीख का दिन का आ, मतलब है। आठ के रात में हस्बैंड ने केक काटा था, जो भी हमने मतलब पार्टी सार्टी जो भी होता है किए, लेकिन उससे पहले दो बार हम लोग साईं जी का दर्शन किए और संजोग से हमें आरती भी, आरती में बैठने का भी मौका मिला और बहुत से चमत्कार। ये तो सही बोलूँ दो महीना हो गया, मुझे कुछ कुछ याद है, कुछ याद भी नहीं है। उस टाइम पे शायद मैं कुछ और वीडियो में बोल रही होती, आज मैं कुछ और बोल रही हूँ। लेकिन हाँ, कुछ चीज़ें चमत्कार हुए हैं, झूठ क्यों बोलूँ, जो कि मौका मिलेगा तो मैं धीरे धीरे ज़रूर शेयर करूँगी। मतलब हर पल पल मुझे आ, sai baba मतलब नज़र भी आते थे, डायरेक्ट कुछ ऐसे मतलब दिखा जाते थे कि सच में भगवान हैं और उनकी शक्ति है। और ये चीज़ तो जो मैं स्टोरी सुनाई तो देखिए हमारे लिए तो चमत्कार से कम नहीं है, क्योंकि मैं और मेरे हस्बैंड महीना दो महीना से जब से पेपर के बारे में पता चला था कि बड़ी बेटी का, हमेशा sai baba से यही कहते थे कि बेटी भी जाती तो, तो थी तो बहुत मतलब जाती तो बहुत ही अच्छा होता। दोनों का ही इच्छा था, एक का नहीं, दोनों का ही इच्छा था कि बेटी भी जाती तो बहुत ही अच्छा था। तो देखिए भगवान सुन लिए। तो ऐसे ही देखिए भगवान रियल लाइफ में, ये भी रियल, मेरा भी रियल ही लाइफ है, सच में रियल लाइफ में बहुत ही ज़्यादा एक तरह से चमत्कार करते हैं। उसी के भरोसे देखिए मेरी ज़िंदगी, हमारी ज़िंदगी चल रही है और आगे भी बस उन्हीं के सहारा बहुत बड़ा मतलब काम करने जा रही हूँ। हस्बैंड का जो ट्रीटमेंट है, इलाज है, वो अभी तक नहीं हुआ है, तो जो भी होगा वो मैं आप लोग के साथ शेयर करूँगी। और बता दूँ वापसी में।
जो टिकट हमारा वेटिंग था छोट बड़ी बेटी का, वो कंफर्म हो गया और हमें पता भी नहीं था कंफर्म सेकंड एसी में कंफर्म हुआ। तो ये तो और भी ज़्यादा चमत्कार था। और फिर बेटी अकेले ही मतलब सेकंड एसी में बैठ के आई। तो देखिए, अगर आप विश्वास रखेंगे, आप आपका मतलब मन साफ़ रहेगा, सही रहेगा, तो भगवान परीक्षा ज़रूर लेते हैं, लेकिन बस उसमें पास होना है। तो ये सारा दिन का है, दिन में, क्योंकि रात में तो मान लीजिए पार्टी सार्टी होगी ही, लेकिन दिन में भी खाना है। वैसे तो यहाँ पे देखिए प्रसाद भी मिलता है हमेशा। तो हम लोग एक बार शाम में कभी रहे थे एक हफ्ते, तो एक बार, क्योंकि दूर भी पड़ता है, तो एक बार ज़रूर खाते थे sai baba पे, क्योंकि बहुत ज़्यादा विश्वास है, तो वहाँ भी जाके खाते थे। लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा फिर हम लोग, क्योंकि छोटी बेटी मतलब उतना दूर जाना और खाना ये सब थोड़ा सा दिक्कत हो जाती थी। और क्योंकि इस बार सोच के ही गए थे कि बहुत ही ज़्यादा ख़ास स्पेशल मनाना है, हस्बैंड को मतलब ज़िंदगी भर याद रहे वैसा उनका बर्थडे मनाना है, तो पूरा मतलब वीक बहुत ही अच्छे से एंजॉय कहिए या जो होता है फैमिली के साथ टाइम बिताना, वो सारा बिताए और बहुत ही अच्छा लगा। और आगे के वीडियो में शेयर करूँगी कि हम लोग मतलब केक कटवाए। और क्योंकि धर्मशाला बहुत ही दूर था, तो एक बार अगर हम लोग आ जाते थे, बस से सर्विस है आने जाने का, तो एक बार अगर हम लोग आ जाते थे तो दोबारा फिर नहीं जाते थे, मतलब इधर ही फिर घूमते थे, इधर ही खाना पीना जो भी होता था, कुछ कुछ खरीदना जो भी होता था, सब कुछ यहीं पे करते थे। तो ऐसे ही मतलब ऐसा नहीं साईं शिरडी में ही रहे, शनि धाम है वहाँ भी गए और मतलब और भी जगह गए। वो सब धीरे धीरे अगर वीडियो होगा, पता भी नहीं है कि वीडियो बचा है कि नहीं, तो वो सब भी शेयर करूँगी। और ये चीज़ तो मुझे बहुत ही अच्छा लगा। ये ये सब साढ़े नौ दस बजे रात तक ही रहता है, शाम से स्टार्ट होता है साईं संध्या के टाइम पे और रात तक ही रहता है। तो ये चीज़ तो मुझे इतना अच्छा लगा, सही बोलूँ कई बार हम लोग होटल में रहे और होटल में छोटे-छोटे कमरे मिलते थे और ये सब फैसिलिटी कहाँ, और इसमें मतलब इतना अच्छा लगा कि मतलब शब्दों में बता ही नहीं सकती हूँ। यहाँ से आने का ना सही बोलूँ मन ही नहीं करता था, मन करता था कि कुछ दिन और का टिकट होता तो बहुत ही अच्छा था। और बहुत ही अच्छा लगा भजन यहाँ पे चार पाँच घंटे चलते थे तो इतना घंटा तो खैर यहाँ रहना संभव नहीं था, क्योंकि दो दो बार मतलब हर दिन दर्शन करते थे, सुबह में भी और फिर शाम में भी साईं मंदिर चले जाते थे। लेकिन फिर भी काफ़ी टाइम यहाँ पर बिताए डेली, जब भी मौका मिला तो बहुत ही अच्छा लगा, बहुत ही यादगार मतलब जगह है ये। ऐसे ही धर्मशाला में जाया कीजिए अगर मौका मिलता है, अगर कुछ ऐसा नहीं कि पैसे बचाने के लिए, बाबा कृपा के ये फैसिलिटी बहुत ही अच्छा है, बहुत ही अच्छा है और काफ़ी मन खुश हो गया।